तो चलिए आइए अब हम लोग एक और निबंध पढ़ते हैं जिसका नाम है स्वच्छ भारत अभियान पर निबंध, स्वच्छ भारत मिशन पर निबंध। कुछ लोग इसको स्वच्छ भारत अभियान कहते हैं तो कुछ लोग इसको स्वच्छ भारत मिशन भी कहते हैं, दोनों एक ही है। प्रस्तावना, स्वच्छता न केवल हमारे घर, सड़क तक के लिए ही ज़रूरी नहीं होती है, यह देश और राष्ट्र की आवश्यकता होती है। इससे न केवल हमारा घर आंगन ही स्वच्छ रहेगा, पूरा देश ही स्वच्छ रहेगा। इसी को मद्देनज़र रखते हुए भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही स्वच्छ भारत अभियान, जो कि हमारे देश के प्रत्येक गांव और शहर में प्रारंभ की गई है, जो देश के प्रत्येक गली, गांव की प्रत्येक सड़कें और से लेकर शौचालयों का निर्माण कराना और देश के बुनियादी ढांचे को बदलने, बदलना ही इस अभियान का उद्देश्य है। स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने महात्मा गांधी जी की जयंती 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की। स्वच्छ भारत अभियान को भारत मिशन और स्वच्छता अभियान भी कहा जाता है। आगे देखिए, महात्मा गांधी जी की जयंती के अवसर पर माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी महात्मा गांधी जी की 145वीं जयंती के अवसर पर इस अभियान की शुरुआत की। 2 अक्टूबर 2014 को उन्होंने राजपथ पर जनसमूह को संबोधित करते हुए राष्ट्रवादियों से स्वच्छ भारत अभियान में भाग लेने और इसे सफल बनाने को कहा। साफ सफाई के संदर्भ में यह सबसे बड़ा अभियान है। साफ सफाई को लेकर भारत की छवि को बदलने के लिए श्री नरेंद्र मोदी जी ने देश को एक मुहिम से जोड़ने के लिए जन आंदोलन बनाकर इसकी शुरुआत की। महात्मा गांधी जी का सपना। हमारे पूजनीय राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी स्वतंत्रता से पहले स्वच्छ रहना और इसके तहत स्वच्छता को उन्होंने ईश्वर भक्ति के बराबर माना। स्वच्छता की शिक्षा के को उन्होंने सभी को प्रदान करी। उनका सपना था कि स्वच्छ भारत, इसके तहत वह सभी नागरिकों को एक साथ मिलकर देश को साफ रखने के बारे में सोचते थे। इसी तहत, इसी के तहत ज, जिस आश्रम में वह रहते थे वहाँ रोज़ाना सुबह चार बजे उठकर स्वयं सफाई करते थे। उन्होंने वर्धा आश्रम में अपना स्वयं का शौचालय बनवाया था, जिसको प्रतिदिन सुबह शाम साफ भी करते थे। गांधी जी की यही स्वच्छ भारत के सपने को पूरा करने के लिए श्री नरेंद्र मोदी जी ने स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की। स्वच्छ भारत अभियान के उद्देश्य क्या-क्या हैं? खुले में शौच बंद करवाना, जिसके तहत हर साल हजारों बच्चों की मौत हो जाती है। लगभग 11 करोड़ 11 लाख व्यक्तिगत सामूहिक शौचालयों का निर्माण करवाना, जिसमें एक लाख चौंतीस हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे। लोगों की मानसिकता को बदलना, उचित स्वच्छता का उपयोग करके शौचालय उपयोग को बढ़ावा देना और सार्वजनिक जागरूकता को शुरू करना, गांवों को साफ रखना। 2019 तक सभी घरों में पानी की पूर्ति सुनिश्चित करके गांवों में पाइपलाइन लगवाना, जिससे स्वच्छता बनी रहे। ग्राम पंचायत के माध्यम से ठोस और तरल अपशिष्ट की अच्छी प्रबंधन व्यवस्था सुनिश्चित करना, सड़कें, फुटपाथ और बस्तियां साफ रखना, साफ सफाई के जरिए सभी में स्वच्छता के प्रति जागरूकता पैदा करना। आगे देखिए, स्वच्छता का सीधा संबंध हमारे शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ है। अतः यह कहना गलत नहीं होगा कि एक स्वच्छ शरीर में ही एक स्वस्थ मन का निवास होता है। आज से 100 वर्ष पहले महात्मा गांधी ने एक स्वच्छ भारत का सपना देखा, जो आज साकार हो रहा है। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत हुई, जिसका मुख्य उद्देश्य भारत को स्वच्छ एवं स्वस्थ बनाना है। आगे देखिए, हमारे प्रधानमंत्री द्वारा इस अभियान का शुभारंभ 2 अक्टूबर सन 2014 में महात्मा गांधी के जन्म दिवस के दिन किया गया था और उसी समय इसके समापन की तिथि 2 अक्टूबर 2019 को गांधी जी क्या की डेढ़ सौवीं जन्म दिवस के दिन निर्धारित की गई। हमें ये तो पता है कि स्वच्छता का हमारे जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है, परंतु हमने इनका इसका अर्थ सिर्फ स्वयं के शरीर की सफाई से लगा लिया है। ये गलत है। स्वच्छता तो सिर्फ शरीर की सफाई तक सीमित करके हमने उसके अर्थ को बहुत कम कर दिया, संकीर्ण बना दिया है। स्वच्छता भक्ति के बाद दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज है। गांधी जी के अनुसार जब तक आप झाड़ू और बाल्टी अपने हाथों में नहीं ले लेते, तब तक आप अपने गांव एवं कस्बे को स्वस्थ नहीं रख सकते। स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत हमारे स्वयं हमारे प्रधानमंत्री ने झाड़ू लगा के की थी।
स्वच्छ भारत अभियान की सफलतम क्रियान्वयन करना भारत जैसे बड़े क्षेत्रफल वाले देश में अत्यंत कठिन था, परंतु हमारे प्रधानमंत्री के दृढ़ दृढ़ संकल्प ने गांधी जी के इस सपने को सच कर दिखाया। अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री जी को अमेरिका के गोलकीपर ग्लोबल गोल्स नामक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार उन्हें स्वच्छ भारत अभियान के उनके सफलतम क्रियान्वयन के लिए दिया गया। आगे देखिए, स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत मध्य प्रदेश के इंदौर शहर को लगातार तीन वर्षों से भारत के सबसे स्वच्छ शहर के लिए पुरस्कृत किया जा रहा है। स्वच्छ भारत अभियान ने भारत की जनता में वैचारिक क्रांति उत्पन्न कर दी है। अब लोग न सिर्फ स्वयं को स्वच्छ रखने की अपितु अपने गांव, जिला एवं शहर को भी स्वच्छ रखने की बात करते हैं और इस दिशा में अपना भरसक योगदान देना भी योगदान भी दे रहे हैं। भारत में बहुत सी ऐसी सामाजिक संस्थाएं भी हैं जो स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत अपना योगदान दे रही हैं। इन संस्थाओं के लोग गांव, कस्बों एवं शहरों में जाकर लोगों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करते हैं और उन्हें स्वच्छता से होने वाले फायदों से अवगत कराते हैं। सवा सौ करोड़ वाले भारत देश में इस मुहिम को चलाना एवं भली भांति इसका संपादन करना एक बहुत बड़ी चुनौती थी। हमें इस बात का गर्व है कि भारत सरकार के ये करने में सफल हुई, क्योंकि इस अभियान ने जन भावना का रूप ले जो ले लिया। स्वच्छ भारत अभियान एक ऐसी पहल जिसमें हर जाति, वर्ग और धर्म के लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इसे सफल भी बनाया। आगे देखिए, स्वच्छ भारत अभियान के अन्य योगदान। स्वच्छ भारत अभियान में न केवल आम लोग, सरकारी मंत्रालय के साथ ही प्रधानमंत्री द्वारा सहयोग प्रदान करने वाले लोग में मृदुला सिन्हा, बाबा रामदेव, शशि थरूर, कमल हसन, सलमान खान, प्रियंका चोपड़ा जैसे बड़े बड़ी हस्तियां अपने योगदान दिखा रहे हैं। उपसंहार, महात्मा गांधी जी द्वारा कहे गए यह कथन जो कि स्वच्छता पर ही आधारित है। उनके अनुसार स्वच्छता की जागरूकता की मशाल सभी में पैदा होना चाहिए। इसके तहत स्कूलों में भी स्वच्छ भारत अभियान के कार्य होने लगे हैं। स्वच्छता से ना केवल हमारा तन साफ रहता है, हमारा मन भी साफ रहता है।
स्वच्छ भारत अभियान की मशाल आज हमारे पूरे भारत के लिए आवश्यक है, जिसके तहत कई कार्य किए जा रहे हैं। इसी को मध्य रखते हुए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी सरकारी भवनों की सफ़ाई और स्वच्छता को ध्यान में रखकर तंबाकू, गुटखा, पान आदि उत्पादों पर प्रतिबंध लगा दिया है, जिसकी ज़रूरत उत्तर प्रदेश में ही नहीं बल्कि पूरे भारत देश में आवश्यक है।